नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों बाजार की बात करेंगे, बॉन्ड यील्ड का जो कनेक्शन है बाजार से उसको हमने डिस्कस किया था। अब सवाल सबसे ज़्यादा ये आ रहा है कि सर जब BOND YIELDS बढ़ रही हैं क्या हमारी बाजार में एक बड़ा क्रैश आ सकता है, क्या हमको उसके लिए तैयारी बनाकर रखनी चाहिए? मैं आपको सिंपली एक चीज़ हमेशा कहता हूँ, बाजार में अगर आप बाई साइड हो तो हमेशा आपको एक क्रैश की तैयारी बनाकर रखनी चाहिए। अगर आप शॉर्ट करके बैठे हो बैठे हो ट्रेड कर रहे हो तो हमेशा आपको ये पता होना चाहिए कि बाजार में कभी भी बाजार गैप अप कर सकती है, कोई बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है जैसे कि बजट या फिर कोई और बड़ा इवेंट हो सकता है, सरकार कोई अनाउंसमेंट कर सकती है, कुछ भी। मतलब आप अपोजिट बाजार जाने के लिए बिल्कुल तैयार खड़े रहिए, इसी को मार्केट रिस्क कहते हैं। अब बात करेंगे BOND YIELDS पर। मैं आपको कुछ बातें समझाना चाहता हूं। आप देखोगे अगस्त का प्राइस देख लीजिए, निफ्टी अपनी ग्यारह हज़ार के आसपास थी, अभी निफ्टी अपनी पंद्रह हज़ार के आसपास खड़ी है। क्लोज टू पैंतीस परसेंट का बाजार ने रिटर्न दे दिया, पैंतीस परसेंट का बाजार ने रिटर्न दे दिया है। अगर आप यहाँ से यहाँ तक देखोगे हमने लगभग लगभग साढ़े तीन से साढ़े तीन हज़ार से चार हज़ार पॉइंट की रैली दिखा दी है निफ्टी में। और ये बात मैं क्यों कर रहा हूँ, इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि BOND YIELDS जो हैं वो यहाँ से लगातार बढ़ रही हैं, यहाँ तक अभी बढ़ती हुई ही आ रही हैं। बस आपको एक फ़र्क समझना है। अब आप सो, सोचोगे कि मैं दोनों तरफ की बात कर रहा हूँ, नहीं, मैं आपसे ये बात कहता हूँ BOND YIELDS बढ़ेंगी तो स्टॉक मार्केट से पैसा निकलेगा, वो पैसा जाकर बॉन्ड में लगेगा। मतलब एक बार के लिए टेम्परेरी गिरावट आ सकती है बाजार में, टेम्परेरी गिरावट, टेम्परेरी गिरावट, टेम्परेरी गिरावट, ठीक है, टेम्परेरी गिरावट ये डाइजेस्ट हो जाएगी। क्यों? एक चीज़ समझिए, बाजार में वॉल्यूम के साथ खरीदारी आए तो भी प्राइस ऊपर जाएगा, ना वॉल्यूम आए, कम लोग ही खरीदारी करें तो भी प्राइस ऊपर ही जाएगा। अगर कोई स्टॉक सौ पे चल रहा है, डिमांड एक सौ पाँच पे आ रही है तो स्टॉक का प्राइस एक सौ पाँच जाएगा ही जाएगा, चाहे एक ही बंदा डिमांड कर रहा हो। आप समझ गए होंगे I hope कि जो प्राइस होता है वो पैसे का तो मोहताज होता है, लेकिन कितने पैसे का ये हम आप सब नहीं कह सकते। इसका मतलब क्या है कि जब यहाँ से फॉरेन इन्वेस्टर्स अपना पैसा निकाल कर ले जाएगा विदेश, तो हो सकता है हमारे डी I Is बाजार को सपोर्ट कर दें। और एक चीज़ आपको ध्यान हमेशा रखनी है कि हमने कोविड का पीरियड झेल लिया, दो हज़ार आठ की फाइनेंशियल क्राइसिस भी झेल ली, तो हम सब कुछ झेल जाएंगे। बस आपके पास एक सॉलिड प्लान होना चाहिए कि आपको स्टॉक खरीदना कब है, कितने लेवल पे खरीदना है, और वहाँ खरीदना है तो कौन सा स्टॉक खरीदना है, क्यों खरीदना है, ये सब कारण आपको पता होना चाहिए। जैसे कि आपको मैं बता देता हूं कि बाजार आपको खुद अल्टीमेटम देती है कि हम नीचे गिरने वाले हैं, हमको खरीदिए। और ये ऐसी हवा हवाई बात नहीं कर रहा हूं, मैं आपको सिंपली बता देता हूं, कुछ बातें आपको बता रहा हूं, उसके लिए आप खुद से प्लान बना सकते हो या आपको जहां से भी हेल्प सीख करनी हो आप ले सकते हो। मैं आपको चीज़ें समझाता हूँ। बाजार में जब गिरावट आई, पहली किस्त हमने यहाँ पर खरीदी थी, बिल्कुल गलत हो गया, कोई बात नहीं, हमको नहीं पता था इतनी भयंकर गिरावट आएगी। दूसरी किस्त हमारी यहाँ पर बाजार में गई थी, तीसरी किस्त हमारी यहाँ पर बाजार में गई थी, हम बॉटम पे नहीं खरीद पाए। और मैं ये बात कर रहा हूँ डबल आई पोर्टफोलियो पैटर्न की, जो आपके पास पोर्टफोलियो है वहाँ पर आपको मैंने किस तरीके से बाइंग के आसपास की वैल्यू बताई हुई है, कैसे आपको बाइंग करना है, किस लॉजिक के साथ बाई करना है। और देखिए हमने बॉटम पे कोई खरीदारी नहीं की, हो सकता है कि कुछ लोग थोड़ा सा लेट हो गए हों, वो बॉटम पे पकड़ लिए हों, लेकिन आप सोचिए यहाँ पर खरीदने के बाद हमारा एवरेज सिर्फ ये बैठता है, ठीक है, यहाँ कहीं हमारा एवरेज आता है।
और सोचिए कि यहाँ एवरेज के बाद हम कितने बढ़िया रिटर्न पे बैठे हुए हैं। तो आपको क्या करना है, आपको भी ऐसा अपना एक सेट फार्मूला बनाना है कि मुझे इन्वेस्टमेंट करते रहना है गुड क्वालिटी के स्टॉक्स में। Whenever good time will come. Good time का मतलब क्या होता है, बुरे समय में गुड टाइम आपको ढूंढना है। मैं जो कह रहा हूँ whenever good rate will come, आप ये एक बार के लिए मान सकते हो, क्योंकि मुझे लगता है कि जब स्टॉक सही दाम पे अवेलेबल होते हैं तो उस वक्त टाइम तो नहीं सही होता है, लेकिन खरीदने का तो टाइम सही होता है। गुड टाइम फॉर बाइंग वो आपके लिए बहुत रेयर चांसेस में अवेलेबल होती है, तो उसका पूरा फ़ायदा आपको उठाने के लिए तैयारी बनाकर रखनी है। क्रैश आए आने दीजिए, अच्छे स्टॉक्स को आप पोर्टफोलियो में डालिए। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो तो स्टॉप लॉस पे आपको एग्जिट कर जाना है। मतलब कि मैं आपको क्या कहना चाहता हूँ, BOND YIELDS अगस्त से ही बढ़ रही हैं, हमारी बाजार ने कोई उसको ज़्यादा भाव नहीं दिया और D I D I Is की बात छोड़िए, एफ I Is को मजबूरी में आकर हमारी बाजार में पैसा लगाना पड़ा है। अभी BOND YIELDS कई सालों के हाइज पे हैं, तो कोई बात नहीं, अगर वो पैसा ले जाना चाहते हैं तो अपने डी I I आएंगे, अगर वो नहीं आते हैं, बाजार में कोई बड़ी गिरावट आती है तो हमको अपने प्यारे स्टॉक्स जो है अच्छे रेट पे मिलेंगे। तो हमारे लिए चारों तरफ पॉजिटिविटी ही झलक रही है अगर आप इसको पॉजिटिव एंगल से देखना चाहते हो। अगर आपको अटकना पसंद है, फालतू स्टॉक्स खरीदना पसंद है, तब आपको तकलीफ होती हुई दिखाई दे सकती है, क्योंकि आप गलत स्टॉक्स जब गलत रेट पर लेकर फंसे होते हो तब वहीं एक बात आती है ना कि आपको लगता है कि बाजार में कुछ अच्छा नहीं हो रहा है। बाजार अगर गिरे, आपके स्टॉक्स आपको सस्ते मिले, और क्या चाहिए, क्योंकि फिर से बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो बाजार फिर से साढ़े सात हज़ार चली जाए, लेकिन वो अपने साढ़े सात हज़ार पे जो बाजार ने लो बनाया था उसको नहीं टच करेंगे। तो ऐसे स्टॉक्स को पकड़िए, ये आप हिस्ट्री जाकर चेक कर सकते हो कि कौन कौन से ऐसे स्टॉक हैं जब निफ्टी दस से ग्यारह हज़ार आती है और वापस ग्यारह हज़ार से दस हज़ार चली जाती है, तो वो स्टॉक सौ से डेढ़ सौ तो आ जाएंगे, लेकिन वो डेढ़ सौ से वापस सौ नहीं आएंगे, एक सौ तीस, एक सौ पैंतीस यहीं पर अटके रहेंगे। फिर से जैसे निफ्टी ग्यारह हज़ार जाएगी वो एक सौ तीस से दो सौ चले जाएंगे। तो ऐसे स्टॉक्स को ढूंढिए और बहुत आसान है ढूंढना। मैं तो कहता हूँ आप सिर्फ चार्ट देखकर ही सब काम कर सकते हो। अल्टीमेटली मैं कहना क्या चाहता हूँ, देखो मैं बॉन्ड यील्ड से आपको डरा सकता हूँ या कोई भी आपको डरा सकता है, एक ये शॉर्ट टर्म पेन होता है ना। आपको एक बात समझनी होगी, मान लेते हैं कि एफ I Is के पचास हज़ार करोड़ अभी बाजार में लगे हुए हैं, बहुत ज़्यादा, इससे भी ज़्यादा लगे हुए हैं। इवन पिछले छः महीने में उन्होंने ने डेढ़ लाख करोड़ के आसपास की वैल्यू डाली हुई है। अब वो अगर यहाँ से पचास हज़ार करोड़ लेकर जाते हैं तो हमारी बाजार जो है क्लोज टू साढ़े तेरह हज़ार का लो बड़े प्यार से मार सकती है, ठीक है। लेकिन इस लो में क्या हमको हमको बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है या फिर बाजार से भाग जाना है? ऑफकोर्स हमको बाइंग अपॉर्चुनिटी ही ढूंढनी है। आपको बड़े बड़े इन्वेस्टर्स जो वेल्थ जनरेट करते हुए दिखाई दिए हैं वो ऐसे ही नहीं दिखाई दिए हैं, उन्होंने सस्ते समय पे सस्ते रेट में स्टॉक्स को खरीदा है, एक्यूमुलेट किया है। और क्या आप वो नहीं करना चाहते? एक्यूमुलेट करने के लिए मैंने आपको क्या तरीका बताया है, बार बार यही चीज़ मैं बताऊंगा। बार बार जैसे टीवी पे आप ऐड देखते हो ना, वैसे आप मेरी वीडियो में आया करो तो ये चीज़ को सुनने के लिए बिल्कुल तैयार रहो। आपको अपने जो पैसे हैं उनको एसआईपी के माध्यम से केवल और केवल लिक्विड एसेट में डालना है। लिक्विड एसेट क्या होता है आपको मैं सिंपली कह सकता हूँ, आप कोई एफडी, शॉर्ट टर्म एफडी भी कर सकते हो अगर आपको लिक्विड फंड में नहीं रहना है। मैं तो लिक्विड फंड पर जो वीडियो डाला हूँ इसको ज़रूर देख लीजिएगा। एसआईपी आपको लिक्विड फंड में ही करनी है और जब भी आपको बाजार में एक डिप मिलती है तभी आपको बाइंग इनिशिएट करनी है। मैं कहता हूं आप एक सेट रूल बना लीजिए कि इतनी परसेंट बाजार गिरेगी मैं पैसा डालूंगा, और उस पर आप कायम रहिए ना, बड़े बड़े फंड मैनेजर से बहुत आगे निकल जाओगे। और मैं यही चीज़ आपको बता रहा हूँ कि इस भयंकर गिरावट में भी जब किसी के पास हिम्मत नहीं थी, हमने आपको जो चीज़ दी हुई है आप उसको जाकर इम्प्लीमेंट कीजिए और यहाँ पर आप चेक कीजिए कि हम ना बॉटम पे ख़रीदे हैं ना टॉप पर हम बेच पाते हैं। ये कोई नहीं कर सकता। हम खरीदेंगे यहाँ, खरीदेंगे यहाँ, खरीदेंगे यहाँ और हम हमारा जो एवरेज आएगा वो हमको ठीक ठाक रेट चाहिए। हम बॉटम नहीं पकड़ पाए साढ़े सात हज़ार, कोई बात नहीं, लेकिन आपको यहाँ पर लेने कौन दे रहा था ये भी तो सोचिए। लेना होगा आपको तो आपका फार्मूला ही काम आएगा, आपकी प्री जो रिसर्च होती है वही काम आती है। अब आप सोचो कि भाई साहब रिलायंस साढ़े सोलह सौ आएगा मैं खरीद लूँगा। अब रिलायंस साढ़े सोलह सौ पे आकर खड़ा है, घंटी बजा रहा है भैया मैं साढ़े सोलह सौ खड़ा हूँ। आप कहोगे अभी तो बाजार में बड़ी तबाही मचनी बाकी है, रिलायंस जाएगा एक हज़ार, रिलायंस पाँच सौ, सौ पचास का हो जाएगा तब मैं खरीदूंगा। तो ये समय कभी नहीं आएगा। साढ़े सात हज़ार पे भी आपको बोलने वाले थे निफ्टी पाँच हज़ार चली जाएगी, छः हज़ार चली जाएगी। तो क्या करना है आपको? आपको इस बाज़ार पे इंडिया की ग्रोथ स्टोरी पे अगर ट्रस्ट है तो आप पैसा लगाइए। और ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कोई स्टॉक आपके लिए पैसा लगाने के लिए अवेलेबल नहीं है, अभी भी कुछ स्टॉक्स हैं, इवन निफ्टी फिफ्टी में भी कुछ स्टॉक्स अवेलेबल हैं जो एक ठीक ठाक रेट पे, रीजनेबल प्राइस पे, बाजार के मुकाबले एक रीजनेबल प्राइस पे अवेलेबल हैं। अगर बाजार घूमती है तो हो सकता है वो ज़्यादा बेटर तरीके से घूम जाएँ। आपको वहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढनी चाहिए और यही चीज़ लॉन्ग रन में आपको फ़ायदा भी करने वाली है। तो बॉन्ड यील्ड से कोई बहुत बहुत विशेष फ़र्क हमको नहीं पड़ने वाला है। शॉर्ट टर्म पेन है और इंडिया उसको डाइजेस्ट करना जानता है। आपको उसी पे फोकस करके इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढनी है अच्छे क्वालिटी स्टॉक्स में। कैसे सेलेक्ट करना है उसके लिए मैंने वीडियोस डाली हुई हैं। दूसरे चैनल पे वीडियो है कि आपको कैसे ढेर सारे हज़ार स्टॉक्स की लिस्ट कहाँ से ढूंढनी है जिसमें से आप अपने अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स ढूंढ सकते हो खुद से। सब कुछ अवेलेबल है और सब कुछ इसलिए अवेलेबल है क्योंकि आप सबके बहाने सुन सुन के मैं थक चुका था कि मुझे अच्छे स्टॉक्स नहीं पता, मुझे ये नहीं पता, मुझे वो नहीं पता। तो मैं मैं कोशिश करूँगा आपको सारी वीडियोस दे दूँ जिससे कि आपको सब कुछ पता रहे कि अच्छे स्टॉक्स कौन से होते हैं, अच्छा लेवल कौन सा होता है और बाज़ार में खरीदारी करने के एक सेट पैटर्न्स होते हैं, सेट रूल्स होने चाहिए आपके। नहीं है तो आप यहाँ बेचना सोचोगे, आप नीचे और बेचोगे, आप यहाँ खरीदना सोचोगे, तो ये सब गलत चीज़ें आप मत कीजिए। अच्छे स्टॉक्स का सिलेक्शन कितना बड़ा आपको रिवार्ड दे सकता है, आप ये चीज़ हमारे छब्बीस जनवरी वाले पोर्टफोलियो से वेरिफिकेशन कर सकते हो कि वहाँ पर जो स्टॉक्स आपको दिए गए थे बाजार वहाँ से सिर्फ तीन चार परसेंट ऊपर है और हमारे स्टॉक्स जो हैं तीस परसेंट, पैंतीस परसेंट, चालीस परसेंट ऊपर हैं। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि अच्छे स्टॉक्स को हमने अच्छे रेट पर सेलेक्ट किया है। यही चीज़ मैं आपको सिखाने की कोशिश करता रहता हूँ। I hope आप बात को समझोगे। और ये जो बॉन्ड यील्ड्स हैं इनसे बहुत बड़ी आ, मतलब ऐसा ना गिरावट की आशंका अगर हो भी तो भी आप डरोगे नहीं, क्योंकि आपको पता है आप क्या करने वाले हो इस गिरावट में। I hope आपको बातें समझ में आई होंगी। हम मिलेंगे फिर से। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल पसंद आया तो सब्सक्राइब कर लेना। नमस्कार।